अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें डंगल प्ले अब आशी प्लीज मामो की बात मान जाओ चलो कमरे में चलो मामो और मामी के साथ सो जाना आपको मामी स्टोरी भी सुनाएंगी आपको अच्छी नीद आ जाएगी नई आपने बोला करना कि अपने साथ सोने के लिए चोकलेट दोगे कहा है मेरे चॉकलेट? हाँ मैंने कहा था अपर मामू बहुत बिजी थे ना ओफिस में बहुत काम था मैं एक काम करता हूँ कल आपको दो चॉकलेट देता हूँ जो चॉकलेट नाय मुझे आज ही चाहिए वरना मैं आपके साथ नाइस होगो अरे बदमाश ब्लेकमेल करिये मामू को मामू को ब्लेकमेल करिये हाँ हाँ चॉकलेट चॉकलेट कल दो चॉकलेट लेकिन प्रॉमिस करो आप हमारे साथ कमरे में सोगे तब प्रॉमिस करो आप हमारे साथ कमरे में सोगे ओके, प्रॉमिस। जब इसका मतलब नहार सबरतस्ती आशी को चॉकलेट का लालज देकर अपने और रोही के बीच में सुलाता है इसका मतलब उसके मन में अब तक रोही के लिए कुछ नहीं है इस बात का एहसास रोही को कराना होगा नहार जी आपने ये फोटो ठीक कर वाली वो आज आपको नाराज किया था ना ये उसे की बर्पाई है मैं आपसे नाराज नहीं थी बिस परेशान थी मुझे लगा आप मुझसे कुछ चुपा रहे है तुम्हे ऐसा ना लगे इसलिए ये तस्वेट लगाई है नहार जी थोड़ा और स्माइल किया कीजी आप पर अच्छा लगता है अब वैसे नहार जी मुझे कुछ पोछना था आपसे ये एक मिनट नहार जी आज मैं जब ये गैबिनट के सफाई कर रही थी ना तो मुझे उसमें से ये मिला ये अंदर दपा हुआ था देखे नहार जी आप किती खुश लग रहे हैं इसमें पर आपके साथ ये कौन है किसका हाथ है कंदे पे अब नहीं दी दी है क्या या ममी जी रोही फेंग तो इस फटो को क्यों ना आजी क्या हुआ क्या हुआ ना जी आप ठीक है ना रोही जी मैं ठीक हूँ रोही जी आप रोही जी मैं शॉरी रोही जी मैंने ऐसे फटो फेक दी वो उस फटो के साथ कुछ कड़वी यादे जूड़ी हुई है व इस फटो में वे इस फोटो में हम रिल्ली सॉरी रोही सॉरी नहारची रोही अपने आशी को देखा गया मैं उसे ढूंड रहा था कपसे मेली नहीं रही है मझे आपने रोही का नहारची सिफ रोही सिफ रोही प्लीज वो मैं आशी को देखकर आता हूं अभी है इतनी सारी चोकलेट हाँ यह सब मैं तुम्हे दूंगी अगर आज तुम मेरे साथ सुई तो प्लीज वर नहार मम उने खाहता कि उनके साथ सुने हूं अरे पर वो उसके साथ सुने के लिए वो तुम्हें एक ही चोकलेट दे रहा है मैं मेरे साथ सुने के लिए इतनी सारी दे रही हूं सोच लो अब एक चोकलेट या फिर ये सब अजाशी जब मेरे साथ सुईगी और नहार कोई न कोई पहाना करके रुही से अलग सुईगा तब रुही को एहसास होगा कि नहार उसके साथ सुना ही नहीं जाता नहीं, मैं एक ये चोकलेट लूँगी इतनी चोकलेट खाऊंगी तो मेरे दाथ खराब हो जाएंगे इसलिए मैंना मामों के साथ सी सुना आजकल के बच्चों का कोई भरूसा नहीं है इसलिए मैंने पहले ही दूसरा प्लान बना लिया था अच्छा ठीक है, नहार मामों के साथ सुजाना लेकिन जाने से पहले ये दूद पिकिये जाओ इसे पीने से ना तुम्हे अच्छे दीन आईगी क्योंकि इसमी नीन वाली जड़ी बूटी है जिससे तुम्हे कोई नुकसान नहीं होगा बस नहीं ना चाहेगी मैं, मुझे सिर्फ चॉक्रेट मिल्क पसाना अरे, अरे दूद सियात के लिए अच्छा होता है लो, लो पगड़ो, पियो चलो पियो चुक चुक कल के किर्टन के लिए फोन होगा शायद हलो, हलो हलो, आपकी आवाज गई आरी है, हलो यह नेटवर्क भी ना हो, हलो हलो आप यहाँ हो मेरे पास आपके लिए कुछ है आपकी चॉकलेट अब चलो मेरे साथ एक शर्थ पर एक और शर्थ आपको ज्यादा स्मार्ट नहीं बन गई वो तो मैं बश्पंच से हूँ अच्छा यह दूठ पियो, तभी मैं आपके साथ चाहूँ बेटा, दूठ हेल्दी होता है चुचा पिलो और फिर चलते हैं आपन सोने अगर आप पियोगे तभी मैं चलूँगी जल्दी पियो बड़ी नानी को पता चल जाएगा तो मुझे बहुत डाट पड़ेगी लाओ इदे ये दूठ दी फेनस और बड़ी नानी को पता भी ने चला अब चले मामो आप चला मैं बड़ी नानी को बता क्या पका? बातमाश ये तूठ भी कलता हये चाकलेट भी मिल गई आपागर्मेर बड़ी नानी का साथ जोंगी इस तारी चॉकलेट मेरी आज में यही बडी जाजी के साथ सोजाती आशी बेटा देखो बडी नानी, मैंने सारा दूठ पी लिया दूठ पी लिया? और इसे कुछ हुआ भी दिया? इसे किसे? जलो नानी, चिरे ओल खेलते हैं आशी, तुम्हें पक्का दूठ पी लिया ना? देखो सच सच बताओ देखो आशी, सची सची बताना जूठ बोलोगी ना, तो तुम्हारे सिर पे सीन्ग उगाएंगे बोलो? ना, सॉरी सॉरी, वो तो मैंने ने पिया दूठ तो नामा मुने पिया क्या? ये भगवान, कहीं जो मैं चाती हूँ, उसका उल्टा ना हो जाएं देखिए मन सुनतर, तुम्हारे से ख्रवीबाद, रात साढ़े आठ बजे दंगलफले आप पर